हिमालय की ऊंचाइयों में बसे शांत लोक राज्य में एक अद्भुत शांति थी। यहाँ की ऊंची ऊंची बर्फ से ढकी चोटियां, हरियाली से आच्छादित वन और क्रिस्टल जैसी निर्मल नदियां पूरे राज्य को अद्भुत प्राकृतिक सौंदर्य का आभास कराती थीं। इस राज्य के लोग सरलता से जीवन जीते थे और अधिकतर लोग ध्यान और साधना में अपना समय बिताते थे। इसी राज्य में एक साधक रहता था जिसका नाम था आदित्य। आदित्य आत्मज्ञान की खोज में था। उसने अपने जीवन के कई वर्ष तपस्या, ध्यान और योग साधना में बिताए थे। उसने गुरु के मार्गदर्शन में अनेकों ग्रंथों का अध्ययन किया था, विभिन्न प्रकार की साधनाएं की थीं, परंतु अब भी उसके भीतर एक गहरी असंतुष्टि और बेचैनी बनी रहती थी। ऐसा लगता था जैसे वह आत्मिक शांति के बहुत करीब पहुंचकर भी उससे दूर रह गया हो। हर दिन की तरह एक दिन वह झील के किनारे बैठा ध्यान कर रहा था। ठंडी हवा के झोंके उसे स्पर्श कर रहे थे और झील का पानी उसकी चेतना में शांति का संचार कर रहा था। तभी उसे ध्यान के बीच एक अद्भुत अनुभव हुआ। उसे एक स्त्री की छवि दिखाई दी। उसके चेहरे पर दिव्यता का तेज था, आंखों में गहराई थी और उसके चेहरे पर मुस्कान थी, जैसे वह किसी गहरे रहस्य को जानती हो। आदित्य ने कभी इस स्त्री को नहीं देखा था, फिर भी उसे ऐसा लगा जैसे वह उसके जीवन का कोई महत्वपूर्ण हिस्सा हो। यह अनुभव इतना गहरा था कि आदित्य अपनी साधना में और भी गहरे उतरता चला गया। जब वह अपने गुरु के पास गया और इस अनुभव को साझा किया तो गुरु ने मुस्कुराते हुए कहा, यह कोई साधारण अनुभव नहीं है आदित्य, यह तुम्हारी आत्मा का संदेश हो सकता है। ध्यान से देखो और समझने की कोशिश करो कि तुम्हारे लिए इसमें क्या संकेत है। आदित्य ने उस दिन से इस संदेश को समझने की कोशिश में अपनी साधना को और भी गहरा कर दिया। कुछ ही दिनों बाद शांत लोक में एक रहस्यमयी स्त्री आई। उसका नाम था वैदेही। उसकी उपस्थिति में एक अद्भुत आकर्षण था, मानो वह कोई साधारण स्त्री न हो, बल्कि किसी दैवीय शक्ति की वाहक हो। उसके बाल सुनहरे थे, उसकी आंखें किसी गहरे सागर की तरह थीं और उसकी वाणी में मधुरता और शांति का अद्भुत मिश्रण था। उसने जिस किसी से भी बात की, उसके मन में एक अद्भुत शांति का संचार हुआ। आदित्य पहली बार उससे मिला और उसकी उपस्थिति में उसने अपने भीतर एक नई ऊर्जा महसूस की। उसे लगा जैसे यह वही स्त्री है जिसे उसने अपने ध्यान में देखा था। धीरे धीरे दोनों के बीच गहरे संवाद होने लगे। उनके संवाद केवल साधारण विषयों पर नहीं थे, बल्कि जीवन के गहरे अर्थ, आत्मा की खोज और प्रेम के वास्तविक स्वरूप पर आधारित थे। एक दिन वैदेही ने आदित्य से पूछा, तुम्हारी साधना में इतनी शांति है, फिर भी तुम्हारे भीतर एक बेचैनी क्यों है? आदित्य ने कुछ क्षण चुप रहकर कहा, शायद मैं सच्चे प्रेम को नहीं जानता। मुझे लगता है कि मेरी साधना में प्रेम का अभाव है। मैंने कभी प्रेम को समझा ही नहीं और शायद यही कारण है कि मेरी आत्मा में शांति का अनुभव नहीं होता। वैदेही ने गहरी नजरों से उसे देखा और कहा, प्रेम आत्मा का गहनतम अनुभव है। यह हमें देह से परे आत्मा के स्तर पर ले जाता है। लेकिन प्रेम तभी संभव है जब हम मोह से मुक्त हों मोह हमें बांधता है, जबकि प्रेम हमें मुक्त करता है। इन शब्दों ने आदित्य के मन में हलचल मचा दी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वैदेही क्या कहना चाहती है। वह सोचने लगा कि क्या उसकी वैदेही के प्रति यह भावना प्रेम है या केवल एक आकर्षण। आदित्य और वैदेही के बीच के संवाद समय के साथ गहरे होते गए। आदित्य ने महसूस किया कि वैदेही में केवल एक आकर्षण नहीं है, बल्कि एक गहरी आत्मीयता है। लेकिन वह उलझन में था कि यह सच्चा प्रेम है या मोह। एक दिन वे दोनों एक पुराने पीपल के वृक्ष के नीचे बैठे हुए थे। वहां से हिमालय की चोटियां और झील का सुंदर दृश्य दिखाई दे रहा था। आदित्य ने अपनी उलझन को खुलकर सामने रखा और कहा, मुझे तुम्हारे प्रति गहरा आकर्षण महसूस होता है, लेकिन मैं नहीं समझ पा रहा कि यह प्रेम है या मोह। मैं आत्मज्ञान चाहता हूं और मुझे डर है कि यह आकर्षण मुझे मोह के बंधन में बांध सकता है। वैदेही ने मुस्कुराते हुए कहा, प्रेम और मोह का अंतर समझना ही आत्मज्ञान का मार्ग है। मोह किसी को अपने में बांधता है, उसे अपने अधीन बनाता है, जबकि प्रेम किसी को स्वतंत्रता देता है। प्रेम आत्मा का विस्तार है और मोह उसका संकुचन। यदि तुम सच्चे प्रेम को अनुभव करना चाहते हो तो तुम्हें अपने भीतर के मोह से मुक्त होना होगा। आदित्य ने इन शब्दों को गहरे से अनुभव किया, परंतु वह अभी भी पूरी तरह से इस भावना को समझ नहीं पा रहा था। उसने वैदेही के प्रति अपने मन में उठ रहे आकर्षण को प्रेम मान लिया था, परंतु मोह की शंकाओं ने उसे उलझा रखा था। कुछ दिन बाद आदित्य को पता चला कि हिमालय के पहाड़ों में एक रहस्यमयी गुफा है, जिसे लोग मोक्ष की गुफा कहते थे। मान्यता थी कि इस गुफा में वही व्यक्ति प्रवेश कर सकता है जिसने सच्चे प्रेम और मोह का अंतर समझ लिया हो। कहा जाता था कि गुफा के भीतर प्रवेश करने से आत्मा के गहरे रहस्यों का अनुभव होता है और आत्मिक शांति की प्राप्ति होती है। वैदेही ने आदित्य से कहा, यह गुफा तुम्हारे लिए है। यदि तुम्हारा प्रेम सच्चा है तो यह गुफा तुम्हें आत्मज्ञान के मार्ग पर ले जाएगी। लेकिन याद रखना, गुफा में तुम्हें अपने भीतर के हर मोह, हर इच्छा और हर स्वार्थ का सामना करना होगा। आदित्य ने इस चुनौती को स्वीकार किया और गुफा की ओर प्रस्थान किया। गुफा के द्वार पर खड़े होकर उसने अपने भीतर की भावनाओं का अवलोकन किया और अपने मोह और प्रेम को संतुलित करने का प्रयास किया। गुफा में प्रवेश करते ही उसे एक अजीब सी ठंडी हवा का अनुभव हुआ और चारों ओर अंधकार था, लेकिन गुफा के भीतर एक धीमा प्रकाश भी था जो उसे आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहा था। जैसे जैसे वह आगे बढ़ता गया, उसे अपने अतीत की उन घटनाओं का साक्षात्कार होने लगा जहां उसने मोह, स्वार्थ और वासना में फंसकर कई गलतियां की थीं। उसने उन घटनाओं को देखा और समझा कि मोह ने कैसे उसकी आत्मा को बंधन में बांध रखा था। आगे बढ़ते हुए उसने एक विशाल शीशा देखा जिसमें उसका प्रतिबिंब दिखाई दे रहा था। उसने देखा कि उसका अक्स उसके भीतर की हर भावना, हर मोह और हर स्वार्थ को प्रकट कर रहा था। तभी उसने वैदेही का स्वर सुना, अगर तुम सच्चे प्रेम को जानना चाहते हो तो अपने भीतर के हर मोह और स्वार्थ को त्याग दो। प्रेम त्याग का नाम है, यह प्राप्त करने की नहीं बल्कि देने की भावना है। आदित्य ने वैदेही के इस दिव्य रूप के सामने अपना सिर झुका लिया और अपने मन में गहरे आत्मनिरीक्षण की भावना से भर गया।
उसने अपनी उन सभी इच्छाओं और बंधनों को देखा जो उसे अब तक जकड़े हुए थे। उसे एहसास हुआ कि उसकी आत्मा की यह यात्रा केवल उसकी अपनी मुक्ति के लिए नहीं थी, बल्कि उसे सच्चे प्रेम की वास्तविकता को समझने के लिए थी। कुछ क्षणों के गहन ध्यान के बाद उसने अपने भीतर के सभी स्वार्थ, मोह और इच्छाओं को त्यागने का संकल्प लिया। उसने महसूस किया कि यह प्रेम केवल वैदेही के प्रति आकर्षण नहीं है, बल्कि उसकी आत्मा का वह रूप है जो उसे सभी जीवों से जोड़ता है। उसने अपने प्रेम को अपने भीतर समेट लिया और उसे शुद्ध, निर्मल और स्वतः प्रवाहित होने दिया। जैसे ही आदित्य ने यह आत्म साक्षात्कार किया, वैदेही का दिव्य रूप एक सुनहरे प्रकाश में विलीन हो गया। अब उसके सामने केवल वह चमकीला प्रकाश था जो उसकी आत्मा का ही प्रतिबिंब था। उसने इस प्रकाश को अपने भीतर समेट लिया और उसी क्षण उसने अपने भीतर की सभी वासनाओं और मोह से मुक्ति पा ली। उसे ऐसा अनुभव हुआ मानो उसके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार हो गया हो, जो उसे सत्य, शांति और आत्म साक्षात्कार की ओर ले जा रही थी। जब आदित्य गुफा से बाहर निकला तो उसे ऐसा लगा मानो उसने अपने जीवन का सबसे बड़ा सत्य पा लिया हो। उसे जीवन में पहली बार एक असीम शांति का अनुभव हुआ। उसने महसूस किया कि सच्चा प्रेम किसी व्यक्ति या वस्तु पर निर्भर नहीं करता। यह एक ऊर्जा है जो आत्मा से निकलती है और सभी जीवों में समाहित हो जाती है। अब उसके जीवन का उद्देश्य बदल गया था। वह प्रेम, त्याग और सेवा के महत्व को समझ चुका था। उसने महसूस किया कि सच्चा प्रेम आत्मा का सबसे शुद्ध रूप है और इस प्रेम की शक्ति से ही व्यक्ति मोक्ष की ओर बढ़ सकता है। आदित्य ने शांतलोक लौटने के बाद वहां के लोगों को प्रेम और आत्मज्ञान का संदेश देना शुरू कर दिया। उसने लोगों को समझाया कि प्रेम वही है जो बंधन से मुक्त हो। सच्चा प्रेम आत्मा को शुद्ध करता है और उसे स्वतंत्रता की ओर ले जाता है। उसने कहा, प्रेम में बंधन नहीं होता और जहां बंधन हो वहां प्रेम नहीं हो सकता। प्रेम आत्मा का विस्तार है जो हमें सभी जीवों से जोड़ता है। उसकी बातें सुनकर लोगों में भी आत्मज्ञान की जिज्ञासा जागी। उन्होंने आदित्य की बातों का अनुसरण करना शुरू किया और अपने जीवन में प्रेम और त्याग का महत्व समझने लगे। आदित्य की यात्रा ने उन्हें यह सिखाया कि मोह हमें बंधन में जकड़ता है, जबकि सच्चा प्रेम हमें स्वतंत्रता और शांति की ओर ले जाता है। तो दोस्तों, इस प्रकार ये कहानी हमें सिखाते हैं कि मोह और प्रेम का अंतर समझना आत्मज्ञान की यात्रा का सबसे महत्वपूर्ण चरण है। सच्चा प्रेम आत्मा का वह स्वरूप है जो न केवल मुक्ति देता है, बल्कि हमें जीवन के वास्तविक अर्थ से जोड़ता है।